हेलो गाइस, स्वागत है आपका पाँच बजे पाँच एमसीक्यू सीरीज़ में। तो आज बारी है साइंस एंड टेक्नोलॉजी की, और साइंस एंड टेक्नोलॉजी में से आज बारी है बायोलॉजी की। इससे पहले कल इकोनॉमी की क्लास में इकोनॉमी जो सवाल पूछे गए थे उसमें एक लास्ट सवाल आपसे पूछा गया था कि ट्रिम्स की फुल फॉर्म क्या है। तो ट्रिम्स की फुल फॉर्म है ऑप्शन नंबर सी इसका सही था, ट्रेड रिलेटेड इन्वेस्टमेंट मेजर्स। तो ट्रेड रिलेटेड इन्वेस्टमेंट मेजर्स जो है वो इसका सही आंसर है। तो अब देखते हैं कि आज जो बायोलॉजी के क्वेश्चन हैं उनका देखते हैं। तो पहला सवाल जो बायोलॉजी का है वो ये कहता है कि आपको बताना है कि एक किताब है जिसका नाम है जेनेरा प्लेंटेरम। तो ये जो जेनेरा प्लेंटेरम किताब है ये किसने लिखी है? ऑप्शंस आपके सामने है। पहला ऑप्शन है लीनियस ने लिखी है क्या, दूसरा ऑप्शन है बेंथम एंड हुकर ने लिखी है, फिर तीसरा ऑप्शन है एंगलर एंड प्रेंटल ने लिखी है, और चौथा ऑप्शन है हचिनसन ने लिखी है। तो आपको बताना है कि चारों जो राइटर्स हैं इनमें से जो किताब है जेनेरा प्लेंटम वो किसने लिखी है। तो उसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए लीनियस। तो कार्लस लीनियस ने इस किताब को लिखा है। फिर दूसरा क्वेश्चन आता है कि बोटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर कहाँ पे है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है कि बोटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर कहाँ पे है। तो ये लखनऊ में है क्या, दार्जिलिंग में है, कलकत्ता में है यानी कि कोलकाता में है, या ऊटी के अंदर है। तो आपको बताना है कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है। इसका हेडक्वार्टर सी ऑप्शन इसका सही रहेगा, कोलकाता में है यानी कि कलकत्ता में इसका हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट आता है कि प्लांट्स एनिमल्स से किस तरह से अलग होते हैं, यानी कि plants differ from animals in having, यानी क्या चीज़ ऐसी होती है जो प्लांट्स में अलग होती है और एनिमल्स के अंदर अलग होती है। तो पहला ऑप्शन इसका क्या कहता है, पहला कहता है लोकोमोशन, फिर दूसरा है मेटाबॉलिज्म, तीसरा है लोकलाइज्ड ग्रोथ और चौथा ऑप्शन है कैटाबॉलिज्म। तो अगर आप ऑप्शंस देखेंगे तो आप देखेंगे कि लोकोमोशन तो दोनों करते हैं, प्लांट्स भी लोकोमोशन कर रहे हैं, वो हाइट में ऊपर बढ़ते हैं, और एनिमल्स भी करते हैं। मेटाबॉलिज्म भी होता है, सभी तभी जीवित हैं, कैटाबॉलिज्म भी होता है। लेकिन लोकलाइज्ड ग्रोथ एक ऐसी चीज़ है जो प्लांट्स में अलग होती है और एनिमल्स में अलग होती है। तो इस वजह से लोकलाइज्ड ग्रोथ जो है वो इसका सही ऑप्शन होगा कि प्लांट्स और एनिमल्स को जो अलग करने वाली चीज़ है वो क्या है, लोकलाइज्ड ग्रोथ। नेक्स्ट आता है, फोर्थ क्वेश्चन आता है कि जो ट्रीज़ की एज है वो हम किस चीज़ से डिटरमाइन कर सकते हैं। उनकी जो ट्री की एज है, अगर हमें किसी भी ट्री की उम्र बतानी हो कि उसकी उम्र कितनी है तो हम कैसे बता पाएंगे? उसके बर्थ से, कि हम ये पता लगाएं कि उसका बर्थ कब हुआ था, या उसकी हाइट से, फिर पेड़ पे जो ग्रोथ रिंग्स होते हैं उससे बताएंगे क्या, और फिर जनरल अपीयरेंस है कि उसको जनरली उसको देख लिया और उससे आपने बता दिया। तो चार ऑप्शन आपके पास, बर्थ यानी कि जन्म, हाइट यानी कि ऊंचाई, फिर ग्रोथ रिंग्स जो उस पर रिंग्स होती हैं ग्रोथ की, और जनरल अपीयरेंस। तो इसका जो सही जवाब है वो है ग्रोथ रिंग्स, यानी कि जो उसमें रिंग्स होती हैं वही हमें बताती हैं कि पेड़ जो है वो कितना पुराना है। कार्बन डेटिंग वगैरह करते हैं, इन सब चीज़ों से पता चलता है। नेक्स्ट आता है, फिफ्थ क्वेश्चन आता है आज की क्लास का कि presence of what distinguishes a plant cell from an animal cell, यानी कि ऐसी कौन सी चीज़ होती है जो एक प्लांट सेल को एनिमल सेल से अलग कर सकती है। तो ऑप्शंस आपके सामने हैं, पहला है क्लोरोप्लास्ट कि वो अलग करता है क्या, दूसरा है सेल वॉल, फिर तीसरा है सेल मेम्ब्रेन और चौथा है न्यूक्लियस। तो chloroplast, cell wall, cell membrane और न्यूक्लियस, इन चारों में से आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन ऐसा है जो इसका सही जवाब होगा, या आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएंगे। साथ ही साथ गाइज अगर आपको आर ओ ए आर ओ 2016 सचिवालय का जो पेपर है, अगर आप चाहते हैं कि उसका सोल्यूशन यहाँ पे प्रोवाइड करूँ, तो आपको मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना होगा कि क्या मैं उसका सोल्यूशन यहाँ पे सॉल्व करूँ या ना करूँ। यानी कि अगर आपको सोल्यूशन है उस, उसमें अगर मेरे पास इस वीडियो पे अगर मेरे पास 50 लाइक्स आ जाते हैं और 25 कमेंट्स इस चीज़ के आएंगे कि हाँ आप उस पेपर को सॉल्व कीजिए, तो मैं यहाँ पे यूट्यूब पे उस पेपर को सॉल्व भी कर दूंगा। बाकी आपका कोई भी डाउट आता है, कोई भी सेशन है, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं।